नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। डॉक्टर ब्रायन विच जी की सबसे पहली जो किताब है, बहुत ही फेमस वो किताब है, जिसका नाम है मेनी लाइव्स मेनी मास्टर्स। इस किताब में उनको मतलब एक मरीज़ मरीज़ के साथ वो पास्ट लाइफ रिग्रेशन या फिर पहले तो हिप्नोटिज्म का एक मानसिक उपचार कर रहे थे हिप्नोटिज्म से, क्योंकि बहुत सारी मानसिक बीमारियों का जो इलाज है वो हिप्नोटिज्म से हो सकता है। लेकिन जो मतलब उनकी पेशेंट थी जिसका नाम कैथरीन था, तो वो पहले मतलब नहीं समझ रही थी या फिर वो नहीं उसका सुधार हो रहा था उसके हेल्थ पर, तो इसलिए उन्होंने उसको और भी समय में पीछे लेकर गए। और बाद में अचानक उनको ये पता चला कि वो एक अलग ही मतलब दुनिया में पहुंच गई है गए जन्म में, और ये एकदम शॉक हो गए क्योंकि वो खुद भी पुनर्जन्म को नहीं मानते थे। और यहाँ पर उनके सामने वो तो सारा मतलब वर्णन करके कह रही थी कि मेरे जीवन में ये सारी चीज़ें हो रही है। और धीरे धीरे मतलब जैसे उन्होंने और भी मतलब उस पर सेशन किए तब उनको बहुत सारी चीज़ें पता चली। बस कैथरीन ने उसके जीवन की ही पहले के बात नहीं की है, बल्कि उस किताब में जो मैसेजेस मतलब जो मिले हैं डॉक्टर ब्रायन विच जी को, वो बड़ी बड़ी पवित्र आत्माओं से भी मिले हैं। तो उसमें मतलब उस मैसेजेस को भी बहुत ही अच्छे से लिखा है। तो मैं आपको सच बोलूँ तो जिसको अगर वो पढ़ना है तो आप मेनी लाइफ मेनी मास्टर से किताब आप ज़रूर मतलब पढ़ना दोस्तों, बहुत मतलब आपको ये ज्ञान देगी, ज़्यादा बड़ी भी किताब नहीं है वो। तो उस किताब में जो उनको मतलब पवित्र आत्माओं ने संदेश दिए तो उसको उन्होंने बहुत ही अच्छे से कहा है। ज़्यादातर उन्होंने ये कहा है कि ऐसे जो संदेश है वो चार चीज़ों का महत्व हमें समझाने के लिए कहीं ना कहीं कहे हैं, इस तरीके से बातें उन्होंने कही है। तो सबसे पहले उन्होंने मतलब जो चार महत्वपूर्ण बातें कही है उसके बारे में हम और भी डिटेल में देखेंगे। सबसे पहली बात है दोस्तों परोपकार, दूसरी बात उन्होंने कहा है आशा, तीसरी बात कही है भरोसा, और चौथी बात कही है सच्चा प्यार, निस्वार्थ प्यार। तो इन सारी चीज़ों के बारे में उन्होंने कहा है। सबसे पहले परोपकार मतलब निस्वार्थ भावना से किसी ज़रूरतमंद को मदद करना, ये जो बात है एक आत्मा के विकास के लिए बहुत ही ज़्यादा अहमियत है दोस्तों इस बात की। आजकल परोपकार करना, निस्वार्थ भावना से किसी के लिए कुछ करना, इस बात को लोग बेवकूफ़ी भरा मतलब समझते हैं। पहले अपना देखो बाद में दूसरे का मतलब कुछ करने की कोशिश करो, ऐसी हमारी कभी-कभी सोच होती है। लेकिन जो सच्ची आत्मा होगी, जो संत जैसे लोग होते हैं, वो उनकी पूरी ज़िंदगी परोपकार में बीत जाती है। और ऐसे ही जो लोग हैं वो मोक्ष के अधिकारी होते हैं। हम सारी चीज़ों में डूबे रहेंगे काम क्रोध को लोभ के पीछे और बोलेंगे कि मुझे मोक्ष चाहिए, मेरे तो अच्छे कर्म होंगे, इस तरीके से नहीं होता। निस्वार्थ भावना से किसी को मदद करना, ऐसी जो बात है हम सब के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और ऐसा जो इंसान है वो विकास के एक एक सीढ़ी बहुत ही जल्दी से पार कर सकता है। दूसरी बात उन्होंने कही है आशा। आशा मतलब कल कुछ अच्छा होगा, इस तरीके से उम्मीद में मतलब जीने की कोशिश करना, भले कल अच्छा ना हो लेकिन फिर भी मैं अगर मेरे अच्छे कर्म है तो मरने के बाद तो कम से कम मेरा अच्छा होगा, इस तरीके से आप आशा में जी सकते हैं। ये बात मतलब बहुत ही इससे मतलब जोखिम से कह रहा हूँ क्योंकि मुझे नहीं पता कि आज हम दिल से आशा से जिए तो आगे क्या होगा। लेकिन फिर भी अगर हम आज अच्छे कर्म कर रहे और फिर भी हमारे सामने दुख आ रहे और हम अपने जीवन कर्तव्य बहुत ही अच्छे से और बहुत ही मतलब बहुत ही अच्छे से पूरा करते हैं, तो ऐसे समय में ऐसा जो इंसान है भले वो पृथ्वी पर हार जाए लेकिन उस दुनिया में वो अपने आप को बहुत ही मतलब अच्छे स्थान पर देखेगा दोस्तों, क्योंकि मैंने ऐसे बहुत सारे केसेस में देखा है।
कि जहाँ पर पूरी ज़िंदगी कुछ लोगों के सामने दुख आए, लेकिन फिर जब इस दुनिया से वो चले गए फिर भी वो दुखी थी उनकी आत्मा, लेकिन जब वो उस दुनिया में चले गए तब उनको ये पता चला कि उन्होंने जो भी दुख सहा है उसका जो फल है उस दुनिया में उनको मिला। और हमेशा ही आगे बुरा ही होगा ऐसे नहीं है, एक आशा के साथ जीना, ऐसे जो मतलब आशा होती है वो कल एक नया सवेरा हमारे जीवन में ज़रूर ला सकती है। ऐसे बहुत सारे लोग मतलब मुझे भी अपने अनुभव कहते हैं कि जहाँ पर उनको ज़रा भी आशा नहीं थी कि कल कुछ अच्छा होगा, फिर भी उनका कुछ अच्छा हुआ और आज वो बहुत ही खुशी से ज़िंदगी जी रहे। तो एक आशा के साथ जीना कि कल कहीं ना कोई कुछ अच्छा होगा, एक उम्मीद के साथ जीना कि आज मतलब मैं जो जो बुरे दौर से गुजर रहा हूँ उसका कहीं ना कहीं कल अच्छा होगा और मैं बहुत ही खुशी से जी पाऊँगा। और मैं भी आपके लिए ज़रूर प्रार्थना करूँगा कि आपका जो दुख है वो जल्दी से जल्दी कम होकर आप बहुत ही सुख से और बहुत ही शांति से जी सके। तीसरी उन्होंने बात कही है दोस्तों, भरोसा। भरोसा ये जो बात है हम सब के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। बहुत सारे लोगों का मतलब भगवान की वो भक्ति वगैरह करेंगे लेकिन उनका खुद ही भरोसा नहीं होता। तो एक भगवान जो है वो हमेशा मेरे साथ है। एक बार एक मैंने मतलब भगवान की तस्वीर थी और वहाँ पर लिखा था कि अगर तुम मुझे देखते हो तो मैं भी तुम्हें देख रहा हूँ। ये क्यों मतलब उसमें लिखा था? क्योंकि हमारे मन में अगर सच्ची श्रद्धा भगवान के प्रति होंगी तो भगवान का हमेशा ध्यान हम पर होगा। लेकिन हम हमारी प्रॉब्लम क्या है दोस्तों, मेरे ऊपर भगवान का आशीर्वाद है ऐसे मैं कहूँगा, और मैं मतलब बहुत ही भूखमरी में या फिर एकदम मतलब गरीबी में ज़िंदगी काट रहा हूँ, तो ऐसे वक्त में मुझे मतलब लोग हंसेंगे कि इसके साथ भगवान है और इसकी कौन सी कंडीशन है। लेकिन ऐसे नहीं होता दोस्तों। जहाँ पर मतलब जो सच्चे भगवान को मानेगा वो इस पैसा इन सारी चीज़ों में नहीं डूब के रहेगा। तो इस तरीके से भरोसा मतलब एक भगवान के प्रति एक सच्चा भरोसा। जैसे रामकृष्ण परमहंस जी, इतना मतलब उनका बड़े लेवल की वो आत्मा थी कि कहीं ना कहीं जो काली माँ है उनके साथ बात करती थी, इस तरीके से कहा जाता है। इतने बड़े मतलब ऊंचे लेवल की वो आत्मा थी, फिर भी उनको गले का कैंसर हुआ और गले का कैंसर होने के बाद भी उनकी जो भक्ति है वन कण के लिए, एक कण के लिए भी दोस्तों कम नहीं हुई। तो इस तरीके से भक्ति होती है। हमारा कुछ बुरा हुआ तो हमारे मन से श्रद्धा चली जाती है कहीं कहीं मतलब दूर एकदम, ऐसे नहीं होना चाहिए। कहीं ना कहीं ईश्वर है मेरे साथ, उस पर भरोसा रखना दोस्तों। आज ये जो दुख है उसके भी पीछे बहुत सारे कारण होंगे, एक दिन हमें ज़रूर पता चलेंगे, लेकिन आप भरोसा रखना कि अगर मैं सच्चा हूँ तो मेरा जो भगवान है वो कभी ना कभी मुझे इस मुसीबत से भी बाहर निकालेगा और इन सारी चीज़ों के पीछे भी ज़रूर कुछ वजह होगी। तो आप इस तरीके से एक भरोसा रखना कि मेरे साथ ज़रूर कुछ अच्छा होगा। और चौथी बात उन्होंने कही है, सच्चा प्यार, निस्वार्थ प्यार। इस दुनिया में सच बोलूँ तो एक प्यारी ऐसी चीज़ है दोस्तों जो सच है, ऐसे मैं समझता हूँ, क्योंकि निस्वार्थ भावना से जैसे एक माँ अपने बच्चे को प्यार करती है, उसके मन में कुछ भी नहीं होता। उस माँ को अगर ये भी कहा जाए कि तीस चालीस साल के बाद वो तुम्हें घर से निकाल देगा तुम्हारा बेटा, फिर भी उसका जो प्यार है अपने बेटे प्रति कभी भी कम नहीं होगा। वो यही कहेगी कि वो मुझे कुछ भी करे लेकिन मैं उसके मतलब अच्छे दिन के लिए या फिर वो अच्छे से खुशी से जिए, उसकी हेल्थ अच्छी हो, इसके लिए हमेशा प्रार्थना करती रहूँगी। तो इस तरीके से एक सच्चा जो प्यार है दोस्तों, निस्वार्थ प्यार है, ये जो बात है ये बहुत हम सबके लिए महत्वपूर्ण है। इसलिए जितना हो सके निस्वार्थ प्यार से, जैसे मैं रास्ते से जा रहा हूँ, कोई भूखा इंसान मिले, उसके लिए मैं थोड़ा सा पचास रुपये खर्च खर्च करके, बीस तीस रुपये खर्च करके थोड़ा सा कुछ उसको खाने को दूँ, तो ऐसी जो बात है दोस्तों ये भी प्यार में ही आती है। निस्वार्थ भावना से हम किसी के लिए कुछ मदद करते, ऐसी जो बात का महत्व है दोस्तों।
हो सकता है पृथ्वी पर आपको कोई बेवकूफ़ बोले, लेकिन ऐसी जो चीज़ का महत्व है दोस्तों आत्मलोक में हमें सच्चा पता चल जाएगा। तो इस तरीके से निस्वार्थ भावना से अगर हम प्यार करेंगे, निस्वार्थ भावना से आप हम किसी के लिए मदद करने की कोशिश करेंगे, तो ऐसा जो इंसान है बहुत ही कम जन्मों में कहीं ना कहीं ऊंचे पद पर जा सकता है और बाद में वो अगर मोक्ष को प्राप्त हुआ तो उसको फिर से पृथ्वी पर भी आने की ज़रूरत नहीं होगी। तो इस तरीके से सच्चे मन से अगर हम ज़िंदगी जिएंगे तो ऐसा जो इंसान है आत्मलोक में हो या फिर पृथ्वी पर वो शांति से ज़रूर जी सकता है। हो सकता है कि पृथ्वी पर उसके सामने सारा सुख ना आए, थोड़ा सा दुख भी आए, लेकिन ऐसा जो इंसान है आत्मलोक में हंड्रेड परसेंट बहुत ही सुख से और बहुत ही समाधान से हमारे अपने लोगों के साथ बहुत ही खुशी से ज़रूर रह पाएगा दोस्तों। तो दोस्तों हम अपने अगले वीडियो में मिलते हैं। आप अपना अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ज़िंदगी की रोशनी ये एक कंसल्टेंसी है जो ऐसे लोगों को मदद करने की कोशिश करती है जिन्होंने किसी अपने को खोया है या फिर जो लोग अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा दुखी है। जो लोग इस संस्था के साथ जुड़ते हैं उन्हें पास्ट लाइफ रिग्रेशन की ऑडियोज़ भेजी जाएगी, जिससे घर बैठे वह पास्ट लाइफ रिग्रेशन का अभ्यास कर सकते हैं और उन्हें पांच मेडिटेशन ध्यान की भी ऑडियोज़ भेजी जाएगी और इसके साथ साथ उन्हें पीडीएफ किताबें भेजी जाएंगी जो हिंदी और अंग्रेज़ी में है, जो मोबाइल पर या फिर लैपटॉप पर आप उसे पढ़ सकते हैं और दस ऑडियो बुक्स भी आपको भेजी जाएंगी। तो दोस्तों अगर आप इस संस्था के साथ जुड़ना चाहते हैं तो कृपया इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।